हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Renuka Home kitchen में। आज की हमारी रेसिपी है rabdi. ये rabdi सभी को पसंद आती है। इसे हम घर पर भी बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक लीटर के करीब फुल क्रीम दूध लिया है और इस दूध को हम एक लोहे की कढ़ाई में डाल रहे हैं। लोहे की कढ़ाई में rabdi बहुत ही अच्छी बनती है, ये तली में चिपकती नहीं है। दूध को हम एक उबाल आने तक बॉईल करेंगे। दूध में उबाल आ गया है। इसके ऊपर जो मलाई आएगी उसे हम कढ़ाई के किनारों में लगाते जाएँगे। इस तरह से अगर आप rabdi बनाएँगे तो वो खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होगी। एक बार आप इस तरह से rabdi बनाकर ज़रूर ट्राई करें। धीरे धीरे हम दूध को पकने देंगे और जो ऊपर मलाई आती जाएगी उसे हम साइड करते जाएँगे। बार बार हम इसी प्रोसेस को दोहराएँगे। जैसे जैसे मलाई आती जाएगी उसे हम साइड में लगाते जाएँगे और दूध धीमी आंच में पकता रहेगा, जिससे दूध गाढ़ा होता जाएगा। दूध को हमको तब तक गाढ़ा करना है जब तक कि वह एक तिहाई ना हो जाए। बीच बीच में हम दूध को चलाते रहेंगे। कलछी को हमें कढ़ाई की तली तक ले जाना है ताकि दूध जलने ना पाए। फिर से मलाई आ गई है, इसे हम फिर से साइड करेंगे। दूध नीचे से गर्म होगा और ऊपर से ठंडा होते ही उसमें मलाई आएगी और उसे हम साइड कर लेंगे। दूध हमारा वन थर्ड हो गया है। अब इसमें हमने चीनी डाली है। आप अपने स्वाद के अनुसार चीनी कम या ज़्यादा डाल सकते हैं और इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम केसर ऐड कर रहे हैं, इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। इसे भी हम मिक्स कर देंगे। बिना ड्राई फ्रूट के भी आप rabdi बना सकते हैं। इसमें एक अपना अलग ही स्वाद होता है। चीनी हमारी मिक्स हो गई है।
अब जो साइड में मलाई है, उसे हम कलछी की मदद से निकालेंगे। देखिए कितनी लच्छेदार मलाई बनकर तैयार हुई है। इस सभी को हम धीरे धीरे कढ़ाई के किनारों से अलग करेंगे और इसे गाढ़े किए हुए दूध में मिक्स करेंगे। पूरी मलाई हमने निकाल ली है। देखिए, बहुत ही अच्छी rabdi बनकर तैयार हुई है। इस rabdi को आप फ्रिज में रखकर भी खा सकते हैं। rabdi को हम एक बाउल में निकाल रहे हैं। अब इसे हम ड्राई फ्रूट से गार्निश कर रहे हैं। आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स पर बताएँ और अपने अनुभव Renuka Home kitchen के साथ शेयर करें। धन्यवाद।